श्मसकार गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सभी उमीद है सभी साथी मस्त जबर्जस्त भेहतरिन जिन्दबाद होंगे दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने प्यारे परिवाल लर्णिंग देपर और दोस्तों मैं हूँ आपके साथ आपका अपना दोस्त सौरबुचा Polytechnic Odd Semester जिसमें कि First semester, Third semester और Fifth semester आता है इनके Odd semester क्या होंगे? New exam date क्या है? क्या आपका जो exam है वो जनुवरी में होगा? इसी से रिलेटेड एक बहुत बड़ी अपडेट आई है और उसी के बारे में हम आपके सामने एक छोटा सा वीडियो लेकर के हाजिर है ताकि आप तक सबसे सटीक, सबसे बहतरी इनलेसिस का वीडियो पहुँचता रहे तो दोस्तों जो साथी पहली बार लर्निंग दे से जुड़ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें पॉले टेकनिक फर्स सेमेस्टर के डेली साम को नौ बजे एक बढ़िया क्लास आपको मिलती है उसको जरूर आप देखें उसमें आपको बहुत सारी अच्छी चीजे उस क्लास से देखने को मिलेंगी तो आज ये दोस्तों आज कि इस वीडियो में देखते हैं कि हम न्यूज़ एक्जाम डेट क्या है फिर अस्थागेद पॉले टेक्निक हेडलाइन दी गई है लखनव से प्रकासित है और कार्याले संबाद दाता के द्वारा ये आपका न्यूज इस न्यूज़ पेपर में प्रिंट हुआ है अब ये न्यूज़ पेपर कौन सा है थोड़ा सा इस पे अभी सस्पेक्टेड ह है थोड़ा सा रहा हला कि मेरे को मुझे क्लियर है मुझे पता है लेकिन ओपनली मैं किसी न्यूज़ पेपर का नाम ऐसे लेने से थोड़ा सा गुरेज कर रहा हूं लेकिन हमसे से नहीं मतलब हमारा में टार्गेट यह है कि आखिर ये न्यूज़ पेपर कहना क्या चाहता ह है आखिर क्या नई अपडेट सच में ऐसी कुछ हाई है तो इसमें दोस्तों अगर आप थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इसमें लिखा गया है कि जनुरी के दूसरे सब्ता में हो सकती है पर इच्छा जनुरी के दूसरे सब्ता मतलब जनुरी कि बहुत ज़्यादा कुछ असपस्टी करन इसका नहीं आ पाया बोर्ड कुछ नोटिस नहीं दिया क्लियर इसलिए 27 और 28 वाले एक्जाम के जो आपके पास बहुत सारे से एक्जाम के हो सकते हैं मैंने पहले भी आपको बताया था कि लगभग 5-10 जनुरी के बीच में आपके ईक्जाम हो सकते हैं इसमें तो अगर सब्सक्राइब कर रहा है और इसकी वजह बताई जा रही है पुनर मुल्यांकन का परीडाम पुनर मोल्यांकन का मतलब जैसे अगर आपको किसी भी पेपर में आपको 15 नूमबर दे दिए गए और आप उस नमबर से सिटिसफाई नहीं है तो आप उसको क्लेम करते हैं तो बोर्ड फिर से आपकी कापी चक करता है और फिर से आपका रेजल्ट घोसित किया जाता है उसी को बोला जाता है पुनर मोल्यानकन तो उसका जो रेजल्ट है वो बोर्ड नहीं घोसित कर पा रहा है इसका क्या कारण है इसका कारण है आपको ये मिल जाएगा इस तरफ की पुनर मोल्यानकन रेजल्ट आधा ही आया है आधे बच्चों का result आ ही नहीं पाया है पुनर मोलयनकन का इसी वज़े से जो polytechnic odd semester का आपका exam है उसको जन्वरी के दूसरे सब्ताह तक सिप्ट किया जा सकता है जन्वरी के दूसरे सब्ताह में आपका exam हो सकता है लेकिन दोस्तों मैं इन सारी चीज़ों के साथ-साथ आपसे एक चीज़ ये भी बोलूँगा कि अभी आपको अपनी तयारी बिल्कुल वैसे ही रखनी है जैसे आपका एक्जाम 28 तारिक या 27 तारिक से है ऐसा करने से फाइदा क्या होगा कि आपको जो पांच से दस दिन का एक्स्टा टाइम मिलेगा इसमें आप अपना एक्स्टा एफ़र्ट लगा सकते हैं और तयारी को और अच्छा मजबूत बना सकते हैं फर्स सेमेस्टर वाले बच्चों को तो इटेंसन लेने की ज़रूरत नहीं है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलिग्राम इंस्टाग्राम और वाट्सेप ग्रूप का आपको लिंक मिल जाएगा उसको जरूर जोइन कर लो वहाँ पर बहुत सारे बच्चे आपको मि करवाई ही जा रही है तो कुल मिला करके आज के सबोर्ड को अगर आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो इसमें बताया गया है कि माना जा रहा है कि परिच्छा जनुरी के दूसरे सब्ता में हो सकती है करीब 2,80,000 इस्टूडेंटों को इस बार एक्जाम देना है बेसम स सिमेश्टर हैं लगभग 2,80,000 और बोर्ड ने पहले 17 दिसंबर को बताया था फिर 27 दिसंबर हुआ फिर अभी तक कोई एक्जैक्ट डेट क्लियर नहीं हो पाई है तो कुल मिला के इस नोटिस का टैर्केट यही है इस नोटिस का मतलब यही है कि आपकी तिती जल्दी ही घ एक्जैक्ट डेट मानके स्टार्ट कर देनी है और बहुत अच्छे तरीके से आपको अपनी पढ़ाई में लग जाना है क्योंकि आपके पास मैक्सिमम से मैक्सिमम दस दिन का टाइम है और इस दस दिन के टाइम पे अगर आप थोड़ा सा भी लूज रहते हैं तब आपके पेपर का जो क्राइटेरिया होता है उस क्राइटेरिया से आगे बढ़के हमें दोस्तों हर एक पेपर में 30 प्लस नंबर करने हैं फर्स सेमेस्टर के बच्चों को तो अलड़ी 30 प्लस होई जाएगा डेली साम को 9 बजे की एक वीडियो देखो आप बहुत अच्छी वीडि चैनल को सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों को सेयर करें और हमें कमेट जक्षन में हमें सपोर्ट करने के लिए जरूर कुछ ना कुछ लिखें वीडियो को लाइक जरूर करने मस्कार जय हैं टेक क्यार थैंक यू